हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Zerodha me kyc कैसे अपडेट करते हैं। दोस्तों, kyc update में आप अपनी Email id, Mobile No. और बैंक अकाउंट में चेंजेस करके उन्हें अपडेट कर सकते हो। अगर आपको इन इन्फॉर्मेशन को अपडेट नहीं करना है तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हो। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको Zerodha के काइट मोबाइल ऐप को ओपन करना है। ऐप ओपन करने के बाद आपको यहाँ इस अकाउंट के सिंबल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ प्रोफाइल पर क्लिक करना है या आपको मैनेज अकाउंट पर क्लिक करना है। उसके बाद कंसोल का ये पेज ओपन होगा। या पर्सनल के सेक्शन में ईमेल के पास पेंसिल का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। या आपको इंस्ट्रक्शन रीड करके इस पर टिक मार्क करना है। अब यह आपको ईमेल या मोबाइल किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। आप जिस भी ऑप्शन को सेलेक्ट करके सेंड ओटीपी पर क्लिक करोगे तो उस पर ब्रोकर के द्वारा एक ओटीपी भेजा जाएगा। आपको ओटीपी डालकर सबमिट कर देना है। चौबीस घंटे में आपकी Email id ब्रोकर के द्वारा अपडेट कर दी जाएगी। ऐसे ही same process mobile number update करने के लिए है। या पेंसिल पर क्लिक कीजिए, उसके बाद अगेन यहाँ टिक मार्क कर देना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करके ओटीपी डालकर सबमिट कर देना है। आपके Mobile No. भी चौबीस घंटे में ब्रोकर के द्वारा अपडेट कर दिए जाएंगे। उसके बाद यहाँ आपको ब्लू कलर के बॉक्स पर क्लिक करना है या बैंक के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद ये पेज ओपन होगा। या बैंक के सेक्शन में आप प्राइमरी जो मेन बैंक अकाउंट है उसको अपडेट कर सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ पेंसिल पर क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ बैंक अकाउंट अपडेट करने से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है। यहाँ बताया हुआ है कि आपके इस ट्रेडिंग अकाउंट में आपका खुद का बैंक अकाउंट होना चाहिए। या ट्रेडिंग में आप third party bank account add नहीं कर सकते। एक बार आप प्राइमरी बैंक अकाउंट को मॉडिफाई कर देते हैं तो उसके बाद आपका पुराना बैंक अकाउंट हट जाएगा और बैंक अकाउंट मॉडिफिकेशन करने पर पच्चीस रुपये प्लस अठारह परसेंट जीएसटी चार्ज लगेगा। अगर आप इन सभी इन्फॉर्मेशन से सेटिस्फाई हो तो आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर कीजिए या again bank account number enter कीजिए। उसके बाद यहाँ आईएफएससी कोड फिल कर दीजिए। अब यहाँ आपको इस इन्फॉर्मेशन को रीड करके इस पर टिक मार्क कर देना है और प्रोसीड टू ई साइन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ साइन नाउ पर क्लिक करना है। अब यहाँ आपको टिक मार्क करना है और अपना आधार कार्ड नंबर डालकर सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ ओटीपी डालकर ओटीपी को वेरीफाई कर देना है। अब यहाँ आपका अपडेट सक्सेस हो चुका है। 24 वर्किंग आवर्स के अंदर आपका बैंक अकाउंट ब्रोकर के द्वारा अपडेट कर दिया जाएगा। दोस्तों, इस तरीके से आपका प्राइमरी बैंक अकाउंट अपडेट हो जाएगा। अगर आप दूसरा बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ दो बार अपने बैंक अकाउंट नंबर डालने हैं और यहाँ आईएफएससी कोड डाल देना है। अगर आप यहाँ जो बैंक अकाउंट ऐड कर रहे हो इस बैंक अकाउंट को अपने प्राइमरी बैंक अकाउंट के रूप में सेट करना चाहते हो तो इस पर टिक मार्क कीजिए। अगर आप इस बैंक अकाउंट को प्राइमरी सेट नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पर टिक मार्क ना लगाए। उसके बाद यहाँ डिक्लेरेशन को रीड करके टिक मार्क कीजिए।
और ईमेल या मोबाइल किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करके सेंड ओटीपी पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको ओटीपी डालकर सबमिट कर देना है। बाकी की पूरी प्रोसेस सेम है जो आपने प्राइमरी बैंक अकाउंट को अपडेट करते टाइम की थी। 24 वर्किंग आवर्स के अंदर आपका दूसरा बैंक अकाउंट ब्रोकर के द्वारा सक्सेसफुली ऐड कर दिया जाएगा। दोस्तों, अगर आपको इन इन्फॉर्मेशन के अलावा कोई और इन्फॉर्मेशन अपडेट करनी है तो आप ब्रोकर से कांटेक्ट कर सकते हो। I hope आपको वीडियो में दी गई जानकारी हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको Share Market से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप Wealth pool के बिगिनर्स के टेलीग्राम ग्रुप में अपने डाउट पूछ सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद।